तो देखिए, इस लेक्चर में हमें क्या पढ़ना है। हमें आज तो ये पता है कि photosynthesis जब होती है तो उसकी रिक्वायरमेंट्स क्या-क्या है। CO2 ज़रूरी है, वाटर ज़रूरी है, लाइट की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन बहुत टाइम पहले हमें ये नहीं पता था कि photosynthesis की रिक्वायरमेंट्स क्या-क्या है। तो उस टाइम पे साइंटिस्ट ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए जिससे कि हमें ये पता चला कि photosynthesis की एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स थी क्या-क्या। ठीक है, तो हमें उन्हीं एक्सपेरिमेंट्स को डिटेल में पढ़ना है। इन एक्सपेरिमेंट्स को पढ़ेंगे ठीक है, बट हमें कोई प्रूफ भी तो चाहिए ना जिसका हमें ये पता हो कि अगर ये हो रहा है that means photosynthesis हो रही है। यानी कि अगर मैं आपको डिटेल में कहूं कि photosynthesis हो रही है, इस चीज का क्या प्रूफ है? इसके दो प्रूफ है एक्चुअली। फर्स्ट, अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है, ऑक्सीजन रिलीज हो रही है, that means photosynthesis हो रही है। दूसरा, अगर स्टार्च टेस्ट यानी कि आयोडीन टेस्ट सही जा रहा है, यानी कि स्टार्च फॉर्म हो रहा है, iodine test blue black colour तभी देगा जब कि स्टार्च प्रेजेंट होगा। स्टार्च के प्रेजेंट होने का मतलब है कि photosynthesis वहां पर हो रही है, राइट। तो स्टार्च टेस्ट अगर आएगा तो that means photosynthesis is present. तो ये हमारा बेसिक हो गया। इसके बेसिस पर अब हम एक्सपेरिमेंट्स को पढ़ सकते हैं। तो जो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है ये हमने टेंथ क्लास में भी पढ़ा हुआ है। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट। इस एक्सपेरिमेंट में हम क्या करते हैं, हम एक वेरीगेटेड लीफ लेते हैं। वेरीगेटेड लीफ का मतलब है एक ऐसा लीफ जहां पर ग्रीन पैचेस प्रेजेंट है, कहीं कहीं पर ग्रीन पैचेस प्रेजेंट है, बाकी पूरा लीफ जो है वो ग्रीन नहीं है। ऐसा लीफ हमने लिया। सबसे पहले हम इस लीफ को डार्क में रखेंगे ताकि जो भी इसमें ऑलरेडी फूड प्रेजेंट है वो सारा ये लीफ यूज कर ले। Then second step में हम इस लीफ को वापस लाइट में ला करके रख देंगे ताकि नए सिरे से photosynthesis हो सके और फूड का फॉर्मेशन हो सके। थर्ड स्टेप में हम इस लीफ को किल कर देंगे बॉइलिंग इथेनॉल में बॉयल करके। ऐसा क्यों किया? ताकि जो ग्रीन पार्ट है वो अपने फूड को नॉन ग्रीन पार्ट में ट्रांसफर ना कर पाए, उससे पहले ही हमने उसको किल कर दिया। ठीक है, और मार्क कर लिया कि ग्रीन कलर कौन कौन सा था, उस जगह पे मार्क कर लिया। अब हम इस लीफ पर आयोडीन डाल करके देखते हैं। पूरे लीफ पर आयोडीन डाली, बट ब्लू ब्लैक कलर सिर्फ वहां आया जहां पर ग्रीन कलर प्रेजेंट था।
राइट, जहां पर ग्रीन कलर प्रेजेंट था, सिर्फ ब्लू ब्लैक कलर वहां पर आया। दैट मीन्स सिर्फ उस एरिया में photosynthesis हुई है। तो ये जो एक्सपेरिमेंट है ये ये बताता है कि photosynthesis के लिए क्लोरोफिल का होना बहुत जरूरी है, ग्रीन पोर्शन का होना बहुत जरूरी है, उसके बिना photosynthesis नहीं होगी। तो ये एक्सपेरिमेंट ये प्रूफ करता है। देन नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट हम देखते हैं वॉन मोल का हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट। वॉन मोल ने क्या किया, एक टेस्ट ट्यूब ली, इस टेस्ट ट्यूब के अंदर एक कंटेनर रखा, इस कंटेनर में क्या लिया, KOH। अब एक लीफ लिया, हाफ लीफ को टेस्ट ट्यूब के अंदर लगा दिया और हाफ लीफ टेस्ट ट्यूब के बाहर है। क्लियर? यानी कि ये टेस्ट ट्यूब है और हाफ लीफ इसके अंदर लगा हुआ है, लटका हुआ है और हाफ जो है वो बाहर है। तो KOH क्या करता है, KOH सराउंडिंग से CO2 को एब्जॉर्ब कर लेता है, यानी जो पार्ट अंदर है टेस्ट ट्यूब के उसको CO2 नहीं मिल रही है, बाहर तो CO2 मिलेगी ही। तो जब हम इस लीफ को थोड़ी देर बाद निकाल करके आयोडीन टेस्ट कर करके देखते हैं तो हम पाते हैं कि सिर्फ वो रीजन जो टेस्ट ट्यूब के बाहर था वो ब्लू ब्लैक कलर दे रहा है, यानी कि सिर्फ उस रीजन में photosynthesis हुई है। तो ये एक्सपेरिमेंट हमें ये शो करता है कि photosynthesis के लिए CO2 जो है वो असेंशियल है, विदाउट CO2 photosynthesis नहीं हो सकती। तो एक साइंटिस्ट आए जोसेफ प्रिस्ली, उन्होंने बेल जार एक्सपेरिमेंट किया। बेल जार एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या किया, एक बेल जार लिया, उसमें कैंडल और माइस को रखा। थोड़ी देर बाद देखा कि कैंडल बुझ जाती है और माइस की डेथ हो जाती है। फिर से एक बेल जार लिया, इस बार कैंडल और माइस के साथ-साथ मिंट प्लांट को रखा गया। इस बार देखा जाता है कि कैंडल और माइस दोनों अलाइव हैं। ओके, कैंडल जल रही है और माइस जो है लिविंग है इस टाइम पर। तो इससे क्या इन्फरेंसेस दिए जोसेफ प्रिस्ली ने कि जो बर्निंग कैंडल है, बर्निंग कैंडल और माइस दोनों एयर की क्वालिटी को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। दूसरा, उन्होंने कहा कि जो मिंट प्लांट है वो एयर की क्वालिटी को रिस्टोर कर सकता है। तो इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू उन्होंने ग्रीन प्लांट की इंपॉर्टेंस को बताया, राइट। फिर एक साइंटिस्ट आए जैन इंगेनहोस। जैन इंगेनहोस ने प्रिस्ली के एक्सपेरिमेंट को रिपीट किया, बट एक बार डे टाइम में किया और एक बार नाइट टाइम में किया। उन्होंने क्या देखा, नाइट टाइम में कैंडल एक्सटिंग्विश हो जा रही है और माइस किल हो जा रहा है even in the presence of mint plant. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि photosynthesis नहीं होती है नाइट टाइम पर। और दूसरा, डे टाइम में माइस भी जिंदा है और कैंडल भी बर्न कर रही है, तो Photosynthesis क्योंकि उस टाइम पर हो रही है। अच्छा ये जैन इंगेनहोस ने किया। इसके अलावा जैन इंगेनहोस ने एक और चीज की, उन्होंने एक सबमर्ज्ड प्लांट लिया, यानी पानी में डूबा हुआ प्लांट लिया, that is hydrilla, वो पानी के अंदर रहता है, ऐसा प्लांट लिया। उस प्लांट के कुछ पॉइंट्स पर हाई इंटेंसिटी लाइट डाली गई। हाई इंटेंसिटी लाइट डाली गई तो देखा गया जहां जहां लाइट डाली जा रही थी वहां पर बबल्स जो थे, गैस के बबल्स बन रहे थे। तो जैन इंगेनहोस ने ये बताया कि ये जो गैस के बबल्स हैं ये ऑक्सीजन के बबल्स हैं। तो देखिए, अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि ऑक्सीजन किसने डिस्कवर की थी, तो वो थे प्रिस्टली। बट जो बबल्स जो अराइज हुए वो ऑक्सीजन है, ये किसने डिस्कवर किया था? ये डिस्कवर किया था जैन इंगेनहोस ने। तो ये ध्यान रखना है, गलती नहीं करनी है, ओके। तो इन दोनों एक्सपेरिमेंट्स में सबसे पहले जोसेफ प्रिस्टली ने ये बताया कि एयर की क्वालिटी को रिस्टोर किया जा सकता है प्लांट के थ्रू, ग्रीन प्लांट के थ्रू। बट जैन इंगेनहोस ने ये बताया कि जो बबल्स बन रहे हैं वो ऑक्सीजन के बन रहे हैं। तो दोनों एक्सपेरिमेंट में photosynthesis का जो प्रूफ था वो क्या है कि ऑक्सीजन बन रही है। This was the proof. जैसे पहले स्टार्च का प्रूफ था, इस बार ऑक्सीजन का प्रूफ है। Okay, T W Engelmann, T W Engelmann ने एक एक्सपेरिमेंट किया। देखिए बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हम पढ़ चुके हैं, एक और एक्सपेरिमेंट। टी डब्ल्यू Engelmann ने एक टेस्ट ट्यूब ली, टेस्ट ट्यूब के अंदर एक एल्गी को ग्रो किया, that is Cladophora. अब उस पर लाइट रे डाली गई। लाइट रे ऐसे ही नहीं डाली गई, उन्होंने क्या किया, एक प्रिज्म लिया, इस प्रिज्म से लाइट रेज को पास करवाया। जब प्रिज्म से कोई लाइट पास होती है तो वो सेवन वेवलेंथ्स में, अ, डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। इन्होंने क्या नोटिस किया, जहां पर रेड और ब्लू वेवलेंथ गिर रही थी वहां पर photosynthesis सबसे ज्यादा हो रही थी। लेकिन इन्हें कैसे पता चला कि photosynthesis वहां ज्यादा हो रही है? इन्होंने एक और चीज की थी, इसी टेस्ट ट्यूब में इन्होंने कुछ एरोबिक बैक्टीरियाज को भी ग्रो करवाया था। तो एरोबिक बैक्टीरियाज उस तरफ ज्यादा ग्रो किए जहां पर रेड और ब्लू वेवलेंथ ड-, गिर रही थी। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि उनको ऑक्सीजन रेड और ब्लू वेवलेंथ के पास ज्यादा मिल रही थी। और हमने बताया था कि photosynthesis का एक प्रूफ ऑक्सीजन भी है। तो ये बोला जा सकता है कि रेड और ब्लू वेवलेंथ में सबसे ज्यादा photosynthesis होती है। टी डब्ल्यू Engelmann ने एक एक्शन स्पेक्ट्रम बनाया। एक्शन स्पेक्ट्रम में क्या होता है? एक्शन स्पेक्ट्रम का मतलब है एक ग्राफ। एक्शन का मतलब वर्क, प्लांट क्या वर्क करेगा? Photosynthesis. Photosynthesis यानी कि ऑक्सीजन। तो मैं इस ग्राफ की वाई एक्सिस पर लूँगी एक्शन यानी कि ऑक्सीजन की अमाउंट, और एक्स एक्सिस पर लूँगी वेवलेंथ। तो मैं क्या देखती हूँ कि जहाँ पर ब्लू और रेड की वेवलेंथ है वहाँ पर पीक दिखाई देती है, यानी ऑक्सीजन की सिंथेसिस ज्यादा होती है, यानी रेड और ब्लू लाइट में photosynthesis जो है वो ज्यादा होती है। तो ये जो प्रूव किया था ये किया था टी डब्ल्यू Engelmann ने। तो देखिए, जूलियस वॉन सैक ने एक एक्सपेरिमेंट किया, उसमें उन्होंने एविडेंस प्रोवाइड किया कि जो photosynthesis है वो ग्रीन कलर की बॉडी में हो रही है, जिसका नाम आज हम जानते हैं that is chloroplast. और उसके अंदर एक ग्रीन सब्सटेंस है जहाँ पर एक्चुअल में photosynthesis हो रही है। वो ग्रीन सब्सटेंस क्या है वो भी हम जानते हैं, that is chlorophyll. Julius von Sachs ने यह भी बताया कि photosynthesis में ग्लूकोज का फॉर्मेशन हो रहा है, तो कहीं ना कहीं जो टेस्ट हुआ होगा वो स्टार्च टेस्ट से ये प्रूव किया गया होगा। तो जूलियस वॉन सैक ने ये तीन इंफॉर्मेशंस दी कि ग्रीन बॉडी में हो रहा है, ग्रीन सब्सटेंस में हो रहा है और ग्लूकोज का फॉर्मेशन हो रहा है photosynthesis के दौरान। वॉन नील एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे, इन्होंने बैक्टीरियल photosynthesis के बारे में बताया। देखिए, सबसे पहले नॉर्मल photosynthesis की बात करते हैं। Photosynthesis में दो स्टेप होते हैं। फर्स्ट स्टेप में वाटर की स्प्लिटिंग होती है, वाटर टूटता है। वाटर प्लस एक्स मान लीजिए, तो ये जो एक्स को है अपना हाइड्रोजन दे देता है, एक कंपाउंड है एक्स जिसे अपना हाइड्रोजन दे देता है, प्लस ऑक्सीजन बनती है। ये है लाइट रिएक्शन। तो मेन रोल क्या है वाटर का? हाइड्रोजन का डोनर है वाटर, क्योंकि इसने अपनी हाइड्रोजन एक्स को दे दी है। सेकेंड स्टेप में जो कि डार्क रिएक्शन है, carbon dioxide plus XH, carbon dioxide को यानी कि कार्बन को, कार्बन डाइऑक्साइड के कार्बन को एक्सएच जो है वो रिड्यूस करता है, यानी हाइड्रोजन इस बार कार्बन को मिलती है और ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है और एक्स जो है दोबारा से फ्री हो जाता है। ओके, तो ये जो है ये पूरी एक photosynthesis की रिएक्शन है। अब देखते हैं आगे होता क्या है। यानी कि हमने कहा कि लाइट रिएक्शन में वाटर टूटकर ऑक्सीजन बनाता है और वाटर जो है वो हाइड्रोजन डोनर भी है। ठीक है, डार्क रिएक्शन में CO2 का रिडक्शन होकर के ग्लूकोज का फॉर्मेशन हो रहा है, यानी कि एक रिडक्शन रिएक्शन हो रही है। वैन नील ने क्या बताया? उन्होंने बताया कि हमारे पास लाइट रिएक्शन में जो बैक्टीरियाज हैं वो वाटर की बजाय दूसरा कोई कंपाउंड यूज कर रहे हैं। वो दूसरा कंपाउंड जैसे कि H2S, तो H2S plus X, तो H2S जब टूटता है तो ऑक्सीजन की बजाय सल्फर मिल रहा है। तो उन्होंने कहा कि वाटर की बजाय यहाँ पर कोई दूसरा कंपाउंड भी यूज हो सकता है और हाइड्रोजन का डोनर अब H2S की, H2S काम कर रहा है हाइड्रोजन के डोनर की तरह, ना कि वाटर। तो ये जो है वॉन नील का कंट्रीब्यूशन था। तो ये इस तरह की जो photosynthesis है ये देखने को मिलती है कुछ बैक्टीरियाज में, जैसे कि green sulphur bacteria, purple sulphur bacteria. ठीक है, तो अब देखते हैं अगर वाटर हाइड्रोजन डोनर है तो बाय प्रोडक्ट होगा ऑक्सीजन, H2S, अ, हाइड्रोजन डोनर है तो बाय प्रोडक्ट होगा सल्फर। यानी कि जहाँ पर ऑक्सीजन बाय प्रोडक्ट है उस photosynthesis को मैं कह सकती हूँ ऑक्सीजेनिक photosynthesis. जहाँ पर सल्फर बाय प्रोडक्ट है उसे मैं कह सकती हूँ एनऑक्सीजेनिक photosynthesis. क्लियर? इसके बाद उन्होंने ये बताया कि जो ऑक्सीजन है वो कहाँ से आ रही है? ऑक्सीजन वाटर से आ रही है, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड से। तो ऐसा बताने के बाद उन्होंने photosynthesis की इक्वेशन को करेक्ट किया। कैसे करेक्ट किया वो देखते हैं। तो देखिए, वैन नील ने photosynthesis की इक्वेशन को ठीक किया, लेकिन गलत क्या थी, हम क्या पढ़ रहे थे वो पता होना चाहिए। हम पढ़ रहे थे six C O two plus six water gives C six H twelve O six plus six O two. ठीक है, अब देखिए इसके अकॉर्डिंग वाटर जो है वो सिक्स मॉलिक्यूल है, यानी कि ऑक्सीजन के सिक्स ही मॉलिक्यूल्स हैं। क्लियर? लेकिन वहाँ पर सिक्स ओ टू है, यानी कि ट्वेल्व ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स हैं। तो इसके अकॉर्डिंग तो ये बोल रहे हैं कि सिक्स जो ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स हैं वो तो आ रहे हैं वाटर से और बाकी बचे आ रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड से। लेकिन इनके एक्सपेरिमेंट के अकॉर्डिंग हम ये जानते हैं कि सारी की सारी ऑक्सीजन जो है वो हमारे पास वाटर से आ रही है, राइट? तो राइट इक्वेशन इन्होंने जो दी, इन्होंने कहा कि ये राइट इक्वेशन है। वो राइट इक्वेशन क्या थी? Six C O two plus twelve water gives C six H twelve O six that is glucose plus six O two plus six H two. ये इक्वेशन इन्होंने दी। तो इस इक्वेशन को इन्होंने डायरेक्ट प्रूव नहीं किया, डायरेक्ट प्रूव नहीं किया है। इसके लिए इन्होंने यूज की है radioactive tracer technique. Radioactive tracer technique में इन्होंने क्या किया, एक रेडियो आइसोटोप यूज किया। देखिए नॉर्मल ऑक्सीजन जो होती है वो होती है ओ सिक्सटीन, बट इन्होंने जो ऑक्सीजन यूज की दैट इज ओ एटीन। तो इन्होंने वाटर में ओ एटीन यानी कि रेडियो एक्टिव ऑक्सीजन को इनकॉर्पोरेट कर दिया और वो पानी प्लांट को दिया। तो वो क्या देखते हैं कि जो ऑक्सीजन प्लांट रिलीज कर रहा है वो ऑक्सीजन ओ एटीन है। तो इससे इन्होंने ये प्रूव कर दिया कि जो ऑक्सीजन प्ला-, प्लांट रिलीज करता है वो वाटर से आती है और कहीं से नहीं आती, सिर्फ वाटर से आती है। क्लियर?
तो वैन नील ने दो चीजें बताई। पहला कि photosynthesis दो तरह की होती है, एनऑक्सीजेनिक एंड ऑक्सीजेनिक। और दूसरी जो चीज उन्होंने बताई, उन्होंने photosynthesis की इक्वेशन को करेक्ट किया जिसकी बहुत ज्यादा नीड थी।